सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि aadhar card से आप लोन कैसे लें, जो कि आप इस एप्लीकेशन से जो है पाँच सौ रुपये से लेकर आप मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं पाँच सौ रुपये से लेकर मैक्सिमम आप दो लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं aadhar card से। मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन में आपको किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ देने की जरूरत नहीं है, बस आपको aadhar card और पैन कार्ड डिटेल सबमिट करना है और आपको जो है लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अगर आपको बीस हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव होता है तो आपको कितने मंथ का ईएमआई बनेगा, कितने परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, कितना आपका ईएमआई बनेगा और टोटल आपको कितना पे करना पड़ेगा, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि ये एप्लीकेशन आरबीआई रजिस्टर्ड है कि नहीं है, देख सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन जो है आरबीआई रजिस्टर्ड है, एनबीएफसी, तो इस एप्लीकेशन से आप लोन ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस एप्लीकेशन के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है नो पेपर वर्क, यानी कि आपको किसी भी तरीके का पेपर वर्क सबमिट करने की जरूरत नहीं है, बस आपको डिजिटल प्रोसेस कंप्लीट करना है और किसी भी तरीके का फिजिकल प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है और आपको जो है लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा। तो इस एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले क्या करना है, तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, जो कि लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख जाएगा, तो ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ब्रांच का लोगो शो कर जाएगा एंड उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू इन इंग्लिश का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है। और उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर को फिलअप करना है। और उसके बाद जो है आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी का ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ पे आपको ओटीपी फिलअप कर देना, नहीं तो ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और आप इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। तो इस एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अप्लाई now का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे जीरो शो करके यहाँ पे आ जाएगा, देख सकते हैं, यानी कि अभी आप लोन नहीं लिए हैं इसलिए यहाँ पे जीरो लिखा हुआ आ जाएगा। और लोन लेने के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई now का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आपको तीन स्टेप कंप्लीट करनी है, जो कि आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, सेल्फी और पर्सनल डिटेल्स, जो कि तीन स्टेप कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको लोन अमाउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा आपको प्रोसीड ओटीपी वेरिफिकेशन और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा अपलोड आईडी कार्ड। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे प्रोसीड ओटीपी वेरिफिकेशन, तो इसके लिए आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी जो है आप इस ऑप्शन को फॉलो कर सकते हैं। बट अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा अपलोड आईडी कार्ड, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आइडेंटिटी टैब, और यहाँ पे जो है राइट साइड में एरो का आइकन दिख जाएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको नीचे दो ऑप्शन मिल जाएगा, पहला ऑप्शन मिल जाएगा आधार कार्ड और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा वोटर आईडी। तो अगर आप आधार कार्ड से अप्लाई करना चाहते हैं तो आप आधार कार्ड वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे, और नहीं तो वोटर आईडी। तो सबसे बेस्ट है आधार कार्ड, तो आपको इस पे क्लिक करना है आधार कार्ड पे। उसके बाद जो है आपको दिख जाएगा कि आप कौन से आईडी कार्ड को सिलेक्ट किए हैं, तो यहाँ पे आधार कार्ड लिखा हुआ आ जाएगा और नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको वेरीफाई योर आईडी का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आधार कार्ड आपको जो है ओरिजिनल हाथ में रखना है और उसके बाद आपको सेल्फी कैप्चर करना है, जो कि दो स्टेप अब यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो जो कि यहाँ पे नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, आपको आधार कार्ड के फ्रंट साइड और बैक साइड आपको कैप्चर कर लेना है और उसके बाद जो है आपको पैन कार्ड का फ्रंट साइड कैप्चर करना है और उसके बाद जो है आपको सेल्फी कैप्चर करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि बिल्कुल सिंपल है। और कैप्चर करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सबमिट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका सारा डिटेल शो कर जाएगा, जो भी आपके आधार कार्ड पे डिटेल रहेगा ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आपका नाम, date of birth, PAN number, male female जो भी है आपको यहाँ पे शो कर जाएगा सारा डिटेल। बस इस डिटेल को आपको कंफर्म करना है, तो कंफर्म करने के लिए नीचे सेव एंड सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बैंक नेम, तो यहाँ पे आपको बैंक का नाम सेलेक्ट करना है, किस बैंक में आपका अकाउंट है, किस बैंक के अकाउंट में आप पैसे लेना चाहते हैं, जो कि काफ़ी सारे बैंक का नाम आ जाता है। तो यहाँ पे आपका जो भी बैंक में अकाउंट है यहाँ पे सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे आपको अपना bank account number fill up करना है और उसके बाद जो है नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सबमिट पे आपको क्लिक करना है, तो आपका बैंक डिटेल सेव हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमको पच्चीस रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है, तो आपको हो सके इससे ज़्यादा भी अप्रूव हो सकता है या इससे कम भी हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो है आपको कम ही लोन अमाउंट अप्रूव होगा, क्योंकि आपको देखना है कि आपके पैन कार्ड पे कितने का लोन अमाउंट अप्रूव होता है। हमारे पैन कार्ड पे इतने का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है, तो फर्स्ट टाइम आपको कम अमाउंट अप्रूव होगा, उससे उसके बाद जो है आपका ज़्यादा हो जाएगा, मतलब इंक्रीज हो जाएगा जब आप इस अमाउंट को लेकर के पे कर देंगे। तो यहाँ पे जो है आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस अमाउंट को लेने के लिए कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट लोन टर्म का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको समय सेलेक्ट करना है कि आप कितने दिन के लिए लोन अमाउंट लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे 31 दिन और बासठ दिन का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे जो भी समय आप सेलेक्ट करना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे बासठ दिन सेलेक्ट किए हैं और यहाँ पे टोटल आपको जो है कितना रीपेमेंट करना पड़ेगा तो यहाँ पे शो कर जाएगा। देख सकते हैं टोटल ड्यू, यानी कि आप दो महीने में कितना रीपेमेंट करेंगी वो यहाँ पे दिख जाएगा। और आपका ईएमआई कितना बनेगा टोटल यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। देख सकते हैं तेरह सौ छब्बीस रुपये का ईएमआई बना है, जो कि यहाँ पे साफ लिखा हुआ है। और इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिया जाता है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है आपका बैंक डिटेल शो कर जाएगा, जो भी बैंक डिटेल आप ऐड किए होंगे। और यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन दिख जाता है तो आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है अमाउंट, जितना अमाउंट अप्रूव हुआ है उतना अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाएगा। तो आप कुछ इस तरीके से जो है आप इस एप्लीकेशन से aadhar card से जो है आप instant personal loan आप घर बैठे मोबाइल से ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.